हाय दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। जैसे हम सबको पता है कि Articleship की last date due of registration आ गई है थर्टी फ़र्स्ट अक्टूबर और थर्टी अप्रैल होती है, दो सर्कल चलते हैं हमारे। तो अब इस बीच काफ़ी जने पैनिक है क्योंकि इस टाइम Articleship की थोड़ी शॉर्टेज बोल लीजिए या मार्केट सिचुएशन बोल लीजिए, कुछ भी बोल लीजिए रिसेशन के कारण, तो काफ़ी कम वैकेंसीज आई हैं जिसमें हमें जाना था टॉप, जो हमारे टारगेट्स होते हैं कि बिग फोर टॉप टेन, तो as compare to previous years देखा जाए तो कम है और ये चीज़ हर्ष है बट हमें एक्सेप्ट करनी चाहिए। बट अब इसमें किया क्या जा सकता है यार, according to me and after having a conversation with many CA, तो मेरा ये मानना है कि यार CA Articleship is a part of CA journey. तो जब हम CA Articleship को कंप्लीट करेंगे उसके बाद हम फाइनल के लिए एलिजिबल होंगे, फाइनल को क्लियर करने के बाद हम सीए बन जाएँगे, उसके बाद अच्छा खासा पैसा कमाना है। लेकिन सबसे पहले ज़रूरी क्या है कि Articleship कंप्लीट हो। Articleship कंप्लीट होने के लिए Articleship का रजिस्टर होना बहुत ज़रूरी है। तो यार मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कोई अच्छी फर्म ढूंढ लीजिए, लेटर ऑन ट्रांसफ़र ले लेना। अब इसके मेरे पास बैक क्वेश्चन काफ़ी आते हैं, नाइन मतलब मैं ये बात जिसको बोलता हूँ तो ये लगा लो हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं कि सामने वाला ये क्वेश्चन करता है, विवेक ट्रांसफर केसेस अलाउड नहीं होते। तो यार देखिए सीधी सी बात है, अगर मैं बोलूँ ना, ये मैं ऐसे नहीं बोल रहा कि उसको कुछ डाटा है, as compare to my experience, तो उसके बेसिस पे बोल रहा हूँ कि यार three out of ten firms allow कर देते हैं, बट होता क्या है कि हम एक दो को पूछ के वहीं तक लिमिटेड रह जाते हैं। तो प्लीज़ जितना हो सके अपने एरिया को एनहांस कीजिए, अपने स्किल्स को पता कीजिए आपको करना क्या है। एक ना देखिए इस टाइम पे आपको एक डोमेन तो मिल नहीं रहा, एक डोमेन हमें अच्छी फर्म में करना है, अच्छी फर्म में अभी वैकेंसी नहीं है। तो आप जब एक मिक्स एक्सपोजर में जाएँगे ना, नेगेटिव वाइब्स की जगह क्या छोटी फर्म है बेकार है, उसकी जगह ना आप पॉजिटिव एनर्जी के साथ जाइए, क्या वहाँ पे मेरे को मल्टीपल एक्सपोजर सीखने को मिलेगा। रिटर्न्स फाइलिंग करनी है जीएसटी की, इनकम टैक्स की, अकाउंटिंग की। लेटर ऑन आपको पता चल जाएगा कि मेरे को इनकम टैक्स करने में और पढ़ने में मज़ा आ रहा है, इनडायरेक्ट टैक्स में मज़ा आ रहा है, ऑडिट में मज़ा आ रहा है, अकाउंटिंग में मज़ा आ रहा है। अकाउंटिंग भी अकाउंटिंग में होती है, काफ़ी टाइप्स की होती है, एडवाइजरी होती है, और मैंने अदर सी एस के फर्म में काफ़ी काम होता है, एमसी का काम होगा, वेबसाइट्स का, और छोटे मोटे काफ़ी सारे काम होते हैं, मतलब जो हमारे सी ए फील्ड्स के नहीं होते, जो प्रैक्टिस वाले कर देते हैं। तो इस तरीके से आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलती है, और नॉन सी प्रैक्टिस वर्क भी आपको सीखने को मिलता है कि कैसे हैंडल करना है। लेटर ऑन जैसे कहीं जाने क्या होता है वो एक डोमेन में कर लेते हैं, बट उनको बाद में लगता है कि मेरे को प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है, बट वो वहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं कि अब मैं एक डोमेन में Articleship कर ली, डेढ़ दो साल हो गया, अब मैं स्मॉल फर्म में स्विच कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा। मतलब ये लगा लीजिए अगर दस में से पाँच बच्चों ने सोचा है कि आर्टिकल मेरे को प्रैक्टिस करनी है आफ्टर कंप्लीटिंग वन पॉइंट फाइव और टू ईयर्स ऑफ Articleship, तो ना उनके मन में एक सेल्फ डाउट आता है कि मैं प्रैक्टिस के लिए कैपेबल हूँ क्या नहीं हूँ, अब मैंने दो साल यहाँ लगा दिए, अब मैं जॉब के लायक बन गया हूँ। तो पाँच में से दो जने क्या करते हैं, Industrial training में कहीं भी अलग डोमेन ट्राई कर लेते हैं जिसमें उनके पास दो डोमेन का एक्सपोजर हो जाता है, फिर लेटर ऑन अच्छा रहता है। या तो मैं बोलता हूँ तीन चार जने ना अपने आप को सेल्फ डाउट में डाल लेते हैं कि मैं प्रैक्टिस कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा। अब छः महीने या एक साल आपके पास जब हैंड ऑन एक्सपीरियंस रहेगा सी ए फर्म का, आप अपने आप को कंक्लूड कर पाएँगे एक स्टेज पे कि प्रैक्टिस के लायक हूँ क्या नहीं हूँ, क्या मेरा कैलिबर है क्या नहीं है। अगर आपको लगता है मेरे पास कैलिबर है तो आप अगले साल वहीं कंटिन्यू कर लेंगे। अब तो देखिए लीव्स का तो कोई पंगा नहीं, एग्जाम लीव्स का छः महीने आई ने मैंडेटरी लीव्स कर दी है। अगर आपको लगता है कि मैं नहीं, प्रैक्टिस मेरे बस की नहीं है, या मेरे को ये डोमेन तो बिल्कुल पसंद नहीं है, मेरे को तो एक ही डोमेन में जाना है, मेरे को काम करके पता चल गया कि इंटरेस्ट का है, तो आप Industrial ट्रेनिंग को ज्वाइन कर लेना। अब Industrial ट्रेनिंग की बात कहाँ से है, मैं पहले पॉइंट पे हूँ कि आप दस में से तीन पे बात करेंगे और कुछ फर्म्स अलाउ कर देते हैं कि आप अगले साल चले जाना। अब कुछ फर्म्स अलाउ क्यों नहीं करती Industrial ट्रेनिंग, वो होता है यार कुछ सीए फर्म्स में बात करके मेरे को पता चला है, I am not sure but expressing my opinion, वो बोलते हैं कि यार हमने एक साल काम सिखाया है, अब अगले साल जब काम लेने की बारी आती है तो बच्चा छोड़ के चला जाता है। तो I am not expressing my views on that. हाँ यार कुछ हद तक ठीक भी है, कुछ हद तक हमें देखो अभी हम Articleship पे हैं तो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से हमें गलत लगता है, मुझे भी गलत लगेगा अगर कोई मेरे को ट्रांसफर नहीं देगा। But as point of view अगर मैं सोचूं कि मैं ओनर हूँ तो उस फर्म से अगर आप कभी भी आप खुद सोचना कि आपने किसी बंदे को काम सिखाया, जब उसको काम आ गया वो एकदम से छोड़ के जा रहा है, तो वो पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा कॉम्प्लेक्स आ जाता है। हमें उसमें इंडल्ज नहीं होना, हम Articleship सीख रहे हैं। आज ना हुआ कि आपको एक इंसिडेंट बताता हूँ। आज मेरी एक जने से बात हुई, उन्होंने बोला कि उन्होंने एक Industrial ट्रेनिंग ज्वाइन किया है और Industrial ट्रेनिंग में उन्होंने रजिस्टर नहीं किया अभी, पता नहीं कैसे हो गया, एक महीना हो गया था उन्हें कि रजिस्टर नहीं किया कंपनी ने अभी तक, उन्होंने मतलब काफ़ी ढील छोड़ा हुआ है उसके लिए। अब वो बोल रहे हैं कि ब्रांड नेम अच्छा है बट 95% हम खाली बैठे हैं। तो यार लोगों के मन में Industrial ट्रेनिंग के लिए काफ़ी हाइप रहता है, बट रियलिटी में बताऊँ कि अगर आप Industrial ट्रेनिंग देखते हैं ना तो मैक्सिमम नहीं बोल सकता मैं, fifty to sixty percent industrial training में ना साइड वर्क दिया जाता है। एक कोर वर्क को छोड़ के जो एक टाइम पास काम होता है ना इंटर्न्स को वो दिया जाता है। जस्ट एक कंपनी अपनी इमेज बनाने के लिए Industrial ट्रेनिंग के लिए होती है। तो आप Industrial ट्रेनिंग को हाइप करने के बजाय आप पहले समझिए कि Industrial ट्रेनिंग कॉन्सेप्ट क्या है, क्या क्या प्रोफाइल्स है, कौन सी प्रोफाइल अच्छी है, कौन सी मेरे लिए बनी है प्रोफाइल, किसमें मैं जा सकता हूँ, कौन सी लोकेशन मेरे सुटेबल है। लोग उस लोकेशन पे कई जने क्या करते हैं तो वो Industrial ट्रेनिंग को बड़ा वो सोच लेते हैं। अब कई जगह अच्छी Industrial ट्रेनिंग मुंबई बैंगलोर वगैरह है, बट उनके एरिया में वो मुंबई बैंगलोर आता ही नहीं, घर वाले जाने नहीं देंगे, दिल्ली एनसीआर में रहने देंगे। तो पहले आप अपने आप को इवेल्युएट कीजिए कि आप किस एरिया के लिए बने हैं, तो वहाँ से आपको काफ़ी चीज़ें ईजी रहेंगी। तो वहाँ से जब आप चीज़ें सोचते चलेंगे ना, आपका मैक्सिमम पैसेज बड़े अच्छे तरीके से क्लियर होएगा, और जब आपका मिशन और विजन क्लियर होएगा ना, आप बेटर तरीके से आइडिया ले पाएंगे। तो यह चीज़ें ना मार्केट में अगर से तो टू बी होनेस्ट काफ़ी मैनिपुलेट की गई हैं, और वो मैनिपुलेट इतनी अच्छे से की गई है कि बंदा फंस के रह जाता है। पहले सी इंटरमीडिएट इतना मुश्किल कोर्स करके आया है, अब CA Articleship से पहले एक मास्टर क्लास का कॉन्सेप्ट लेके आए थे पिछले साल, वो हमने तोड़ने की बहुत कोशिश की है और काफ़ी हद तक हम सक्सेस भी रहे हैं उस चीज़ में।
तो मार्केट मास्टर क्लास के चक्कर में फंस के रह गया था कि मास्टर क्लास के बिना बिग फोर नहीं मिलेगा, ये नहीं मिलेगा, ये सब मिथ है। अब देख रहा हूँ कि Industrial training के लिए मास्टर क्लासेस आ रही है, तो यार ये ना पागल बनाने के लिए 420 स्कीम की बुक लिखी गई थी ना, वो उनमें से चीज़ें होती हैं। तो आप प्लीज़ इन मिथ्स को ब्रेक करके जब आप रियलिटी वर्ल्ड में एंटर कर रहे हैं ना, तो आप अपने रियलिटी को एनालिसिस कीजिए कि हो क्या रहा है। और एक्चुअल में यार जो चीज़ प्रैक्टिकली है ना फील्ड में, वो थोड़ी सी अलग होती है, और जो आपको यूट्यूब पे LinkedIn पे दिखाया जा रहा है ना, वो थोड़ा ओवर हाइप्ड है। ओवर हाइप बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि यार अब मैंने जैसे Industrial training का एग्जाम्पल दिया, अब वो बंदा है वो बोलता है भाई देख मैं कुछ सीख तो पा नहीं था, नाइन्टी फाइव परसेंट खाली बैठा हूँ। अब वो as compare to C A firm में होता तो कुछ ना कुछ रिटर्न फाइलिंग अकाउंटिंग वगैरह कुछ तो सीखता। अब पहले साल उसने काम किया था, अब सेकंड ईयर दोबारा वो काम करता तो उसमें वो एक्सपर्ट हो जाता ना, एक्सपर्ट ना होता तो मतलब नॉलेज काफ़ी उसकी नेक्स्ट लेवल होती। तो इस तरीके से सोचिए। और यार जब आपके पास ना मिक्स एक्सपोजर होगा और जब आप सीए बन जाएंगे, आपको कोई भी फर्म ना छोड़ेगी नहीं लेने से। क्यों नहीं छोड़ेगी? क्योंकि जब आप ऑडिट पे जाएंगे, टैक्स पे जाएंगे, आपको पता है कि बेसिक चीज़ें कैसे हैं, कि आपको ये पता है अकाउंटिंग से लेके लास्ट टाइम तक फाइनलाइज फाइनलाइज हो गया आपके अकाउंट्स, कि वो चीज़ें कैसे बनी है, you know everything from A to Z. तो इस चीज़ का आप सोच के देखिए कभी कितना एडवांटेज मिलता है। अब कुछ जने बोलते हैं कि स्मॉल फर्म वालों को जॉब नहीं मिलती, दिक्कत पता क्या होती है? ऐसा नहीं होता जॉब नहीं मिलती, उन्हें काफ़ी अच्छी जॉब मिलती है। जॉब उन्हें नहीं मिलती जिन्होंने डमी Articleship की होती है, वो आपको बताते नहीं है, क्योंकि कुछ जनों ने डमी Articleship हो गया या उन्होंने रिज्यूमे में तीन साल की Articleship तो दिखा दी, बट छः महीने काम किया, छः महीने भी कुछ अच्छे तरीके से काम नहीं किया। वरना जॉब सूनर और लेटर अच्छी जॉब मिल जाती है, सिक्योर कर लेता है बंदा। उस चीज़ की आप टेंशन मत लीजिए जॉब की। आप ये चीज़ देखिए कि आप कौन सी फर्म में जा रहे हैं। अगर आपको उस फर्म में लग रहा है कि मेरे को थोड़ा लर्निंग का कॉम्प्रोमाइज़ होएगा, तो यार आजकल यूडेमी आ गया, यूट्यूब आ गया, मल्टीपल कोर्सेज है, एक्सेल सीखिए, पावर बी आई हो गया, टैबलू हो गया, और भी मल्टीपल कोर्सेज है, डाटा एनालिटिक्स हो गए, तो वो कोर्सेज अपनी नॉलेज को एनहांस करते रहिए। अब एक लास्ट को मैं लेके चलता हूँ डाउट्स को कि बैकडेट registration का क्या सीन होता है। देखिए मैंने खुद करवाया था, थर्टी डेज बैकडेट अलाउड होता है। अब होता क्या है, थर्टी डेज ना बैकडेट का क्या सीन होता है। अब जैसे मैं थर्टी फर्स्ट अक्टूबर पे खड़ा हूँ, अब मैं अपना registration थर्टी नवंबर तक करवा सकता हूँ। अब मानो कुछ जनों का इसमें दो दो क्राइटेरिया आते हैं। एक तो कुछ जनों ने ज्वाइन थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से पहले कर लिया, वो करवा रहे हैं। सेकंड क्राइटेरिया में आते हैं कुछ जने जो नवंबर में ज्वाइन करना सोचते हैं, वो सोचते हैं मैं अक्टूबर से रजिस्टर करवा लूँगा बैकडेट का। अब यार इसमें ना देखिए स्मॉल साइज फर्म्स तो कुछ बार अलाउ कर देते हैं, चलो कर लो, कुछ दिन की बात है और आपका आपकी लाइफ सेव हो रही है यार। अब कुछ जने मना कर देते हैं, तो ये रिस्क पॉइंट फैक्टर है, प्लीज़ इस चीज़ पे बड़ा ध्यान पे फोकस डालना। कुछ फर्म ने मना कर देना तो आपका छः महीने की बाट लग गई। छः महीने के हिसाब से अगर मैं देखूँ सीए बनने के बाद अगर मैं एवरेज पैकेज लूँ आठ लाख का, आठ से दस लाख का आता है, तो आपका चार से पाँच लाख रुपये का ये नुकसान, फैमिली एक्सपेक्टेशंस गई बाहर में, सब चीज़ें टूट जाएगी, तो उन चीज़ों का बहुत लॉस होता है। तो इन चीज़ों के फैक्टर्स को बड़ा देखना। और बैक डेट में क्या होता है, देखो मेरे को थर्टी डेज तक का पता है, कोई दिक्कत नहीं होती, आपका हो जाता है। जैसे आप टेन नवंबर पे आ गए, आप करवा दो ट्वेंटी अक्टूबर का, तो वो हो जाएगा बिना कोई फीस के। अब थर्टी फर्स्ट थर्टी डेज़ से अगर आप एक्सीड करते हैं तो फाइन लगता है। मेरे को ये नहीं पता कितना फाइन लगता है, क्या कुछ होता है। प्लीज़ उसके रिगार्डिंग मेरे से क्वेरी मत पूछना, एक बार आईसीआई के रूल्स एंड रेगुलेशंस को चेक कर लेना, आपको आंसर वहाँ से मिल जाएगा। जितने भी आपके टेक्निकल क्वेरीज होते हैं यार, उसका मैं कई बार आंसर दे पाता हूँ, कई बार नहीं दे पाता। जितना मेरा एक्सपीरियंस होता है मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। Please share updated with my channel. All the best guys.